Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। Delhi University से ऑफिशियल नोटिस आ गई है, जहां पर बोला गया है आपकी क्लासेस जो है स्टार्ट होंगे ऑफलाइन मोड में 17 फरवरी से। साथ में बहुत सारे आपको गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई है जो कि आपको फॉलो करनी है और ये जानना काफ़ी ज़रूरी है कि क्या-क्या गाइडलाइंस है यहाँ पर, वो डिस्कस करूँगा आपके साथ, क्योंकि अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ भी आप देखें तो इन्हें फॉलो कर सकती है, इन्हें कॉपी कर सकती है, क्योंकि Delhi University यहाँ पर जो है पहली यूनिवर्सिटीज़ है जो जिन्होंने जो है ऑफिशियली यहाँ पर जो है क्लासेस ओपन करने की बात की है। ऑफिशियल नोटिस आ गई है। अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ ने भी यहाँ पर जो है बोला है ओपन करेंगे, पर अभी तक जो है अफेक्टिव नहीं हुआ है। पर यहाँ पर टाइम देखें आप तो सेवनटीन फरवरी की डेट दे दी गई है और यहाँ पर देखा जाए तो क्लासेस आपकी कंटिन्यू हो जाएगी। इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पर क्या-क्या बातें बताई गई है। तो बोला गया है सत्रह फरवरी से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। साथ में बोला गया है इस तरह से प्लान करनी है आपको जर्नी, जो बाहर के स्टूडेंट होंगे कि यहाँ पर आए, दिल्ली आए तो यहाँ पर तीन दिन का आप जो है आइसोलेशन में रहें। साथ में बोला गया है लाइब्रेरीज जो होंगे और लेबोरेटरीज जो होंगे वो पहले जैसे फुल फंक्शन जो काम करती थी वैसे ही करेंगे, बस यहाँ पर जो है कोविड नाइन्टीन के गाइडलाइंस को फॉलो करना है। और एक यहाँ पर बतला दूँ जो मुझे अजीब लगा देखकर कि काफ़ी कम टाइम आपको दिया गया है, यूनिवर्सिटीज़ ओपन बहुत जल्दी हो रही है, काफ़ी दिनों से आप बाहर रह रहे थे, यहाँ पर जो है अचानक से ओपन हो जा रहा है, तो काफ़ी लोगों का मन नहीं होगा इतनी जल्दी आने का। फिर भी जो है अगर देखा जाए तो एक अच्छा है ये कि आप जो है जल्दी से जल्दी यहाँ पर आ जाए, क्लासेस कर ले और यहाँ पर जो है offline classes आपकी कंटिन्यू हो जाएगी। पर फिर भी थोड़ा टाइम यहाँ पर देना चाहिए था, मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ उस पर। साथ में क्या यहाँ पर बातें बताई गई हैं, बोला गया है the dean of faculty, head of department, principal college, director of institution, provost of the hostel shall ensure that the teaching non teaching staff student follow covid appropriate behaviour. जैसे मास्क आपको पहनना है, मेंटेन करना है social distancing, regular hand wash करना है और सैनिटाइजर का यूज करना है, ऐसे बातें आपको बताई गई है। साथ में क्या बोला गया है, तो बोला गया है कि कॉलेज में आप यहाँ पर रहते हैं या हॉस्टल में रहते हैं तो हॉस्टल जो है यहाँ पर प्रॉपर सैनिटाइज होना चाहिए, वेंटिलेटेड होना चाहिए, तभी जो है यहाँ पर स्टूडेंट रहेंगे। और इसे ध्यान देने के लिए बोला गया है सारे डीन्स, फैकल्टी, डिपार्टमेंट हेड्स को और यहाँ पर हॉस्टल के प्रोवोस्ट को। फिर सेम बात को यहाँ पर बोला गया है क्या, तो यहाँ पर फैकल्टी मेंबर्स, डिपार्टमेंट जो प्रिंसिपल होंगे, कॉलेज होंगे, टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ्स को यहाँ पर बोला गया है कि आप यहाँ पर प्रमोट करें और इनकरेज करें स्टूडेंट्स को और नॉन टीचिंग स्टाफ्स को कि यहाँ पर जो है वो वैक्सीन ले ले। काफ़ी लोगों ने वैक्सीन अभी भी नहीं ली होगी, तो मैं भी कहूँगा कि वैक्सीन आप ले लीजिए बिल्कुल। आप जो है बाहर जा रहे हैं पढ़ने के लिए, वहाँ पर वैक्सीन ले लेनी चाहिए। और जो है वैक्सीनेशन यहाँ पर जो है प्रोसेस अभी भी चल रहा है, तो आप ले लीजिए। हो सकता है यहाँ पर कंपलसरी नहीं करा, काफ़ी लोगों का डिमांड था कि यहाँ पर कंपलसरी कर देना चाहिए, जो स्टूडेंट्स आएंगे उन्हें दोनों वैक्सीन ले लेनी चाहिए, पर ऐसे कुछ भी रूल नहीं है, तो आपको बस यहाँ पर इंकरेज करेंगे ये। तो हो सकता है आपने नहीं ली तो ले लीजिएगा बिल्कुल, यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है वैक्सीन में, ठीक है। तो वैक्सीन यहाँ पर लेने की बात की गई है और बाद में हो सकता है इस पर रूल रेगुलेशन भी लाए, तो ये बात की बात होगी। अभी जो जो बातें बताई गई है वो आप देख लीजिए यहाँ पर। ये इन्हें जो है क्यों मैं डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ भी ओपन होने वाली है, कहीं ना कहीं वो भी इसे इस गाइडलाइंस को देखेंगी, इस गाइडलाइंस पे जो है चेंजेस करेंगी और हो सकता है इसी गाइडलाइंस को फॉलो करें। तो thanks for watching, best of luck. कुछ भी क्वेश्चन हो इसके रिगार्डिंग तो मैं कोशिश करूँगा अपडेट करने की, और जो है कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।